भूख लगी हो तो झटपट बनाए वेजिटेबल masala chawal. तो कुछ इस तरह Masala rice बनाकर हम बताएँगे। हाय एवरीवन, आज हम बनाएँगे वेजिटेबल Masala rice. ये हेल्दी सी स्वादिष्ट लगने वाली Masala rice cooker में किस तरह से बनाना है वो मैं बताऊँगी। तो सबसे पहले सब वेजिटेबल्स को जो जो चाहिए वो काट कर ले ली हूँ आधा आधा कप। जैसे आधा कप बीटरूट और आधा कप गाजर, आधा कप शिमला मिर्च और ये है एक बॉयल बड़ा पोटैटो और कांदा और बीन्स, आधा कप बीन्स, गाजर, शिमला मिर्च ये सब। और ये चना भी ले ली हूँ सोक किया हुआ, लाल चना और मटर। ठीक है, आप इसके जगह पर ग्रीन वाला भी, ग्रीन पीस भी ले सकते हो। फिर नारियल थोड़ा सा ली हूँ और थोड़े से अक्खा खड़ा मसाला, दालचीनी, इलायची, जीरा और एक सूखी मिर्च, ठीक है, अदरक लहसुन का पेस्ट ग्रेट किया हुआ। तो सबसे पहले फिर अभी हम बैठा देंगे कुकर और उसमें दो टेबलस्पून ऑयल डाल दिए हैं। अब गर्म हो गया तो जीरा, इलायची और ये सूखी मिर्च, आपको जो जो खड़े मसाले चाहिए। और दालचीनी मैं ज़्यादा डाली हूँ, डेढ़ इंच दालचीनी टुकड़ा टुकड़ा करके डाल दी हूँ। और ये इलायची ग्रीन वाला भी डाल सकते हो और जो बड़ी इलायची ब्लैक वाली वो भी डाल सकते हो। फिर कांदा भी इस तरह बड़ा बड़ा काट दी हूँ, एक कांदा चॉप करके इस तरह डाल देंगे और हाई फ्लेम में सब कर रही हूँ। और यह है शिमला मिर्च, ठीक है। आपको अगर तीखा पसंद है तो ग्रीन मिर्च भी ले सकते हो, ग्रीन चिली, दो ग्रीन चिल्ली डाल देना। मैं ये शिमला मिर्च ली हूँ। फिर अदरक लहसुन को ऐसे दरदरा क्रश कर दी हूँ या तो ग्रेट कर देना। एक इंच अदरक और आठ दस लहसुन की कली उसको सब कूट ली हूँ और डाल दी हूँ। इसमें पूरा हाई फ्लेम में ही सौटे कर देंगे। अभी कुछ ऐसे करने की ज़रूरत नहीं है ना, नहीं तो आप बोलोगे कि अभी तो आपने सौटे नहीं किया, इसी में ही सब हो जाता है। इस तरह करके देखिए बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। ठीक है, ये सब अभी सौटे कर देंगे। पूरा हाई फ्लेम है, मीडियम फ्लेम है, जलेगा नहीं। अभी थोड़ा ये सौटे कर देंगे। इस तरह आप बना कर देखिए और बहुत ही स्वादिष्ट लगती है और जैसे पुलाव है ना वैसे ही लगता है, पूरा राइस पुलाव उसके तरह लगता है। लेकिन मैं इसे दी हूँ masala chawal, तो ये बहुत अच्छा लगता है। इस तरह आप बना कर बस देखिए एक बार, ठीक है, कभी ट्राई करना कि ये किस तरह बनता है। तो पूरा अच्छी तरह से ऐसे मीडियम हाई फ्लेम करके मतलब पूरा भून ली हूँ ये सारा जो भी डाली हूँ। अब एक टमाटर को चॉप करके रखी थी, देसी टमाटर है ताकि थोड़ा खट्टा लगे, इसमें दही डालने की ज़रूरत नहीं है। देसी टमाटर डाल दोगे तो मस्त लगता है। तो देसी टमाटर एक बड़ा वाला डाल दी हूँ काट कर, कैसे भी रफली आप काट सकते हो, बड़ा बड़ा या छोटे छोटे ऐसे काट कर पूरा अब इसको मिक्स कर देंगे। थोड़ा नमक डाल देंगे और सब चना जो भिगोया हुआ, सोक किया हुआ चना रखे थे, काला चना और ये मटर, इसके जगह पर आप अगर चना खाना पसंद नहीं करोगे, मुझे तो बहुत अच्छा लगता है, इसका टेस्ट आता है, मटर डाल देना, पीस, ग्रीन पीस, ठीक है, एक कप या आधा कप डाल देना, बहुत मस्त लगता है। आप बना कर बस देखना। हाँ, तो देखिए अब नारियल का, नारियल भी मैं तो हमेशा डालती हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है ये फ्रेश नारियल ग्रेट करके वो मैं दो टेबलस्पून नारियल डाल दी हूँ। अब उसको पूरा सब मिक्स कर दूँगी ताकि ये जो हाई फ्लेम में ही सब पक रहा है ना एकदम अच्छी तरह से हो जाएगा। मीडियम फ्लेम में करके ये सब करना।
पूरा भी सौटे कर देंगे। और करने की भी अभी ज़रूरत नहीं है, हाई फ्लेम में सारा तो सब मैं ये कर दी हूँ। अभी एक चम्मच हल्दी डाल दी हूँ, मिर्च डाल दी हूँ, सब मसाला भी डाल देंगे। और अगर आपके पास, मेरे पास कि ये किचन किंग मसाला था ये डाली हूँ और थोड़ा सा गरम मसाला डाली हूँ। आप चाहो तो आप अपने अनुसार बिरयानी मसाला भी डाल सकते हो, ठीक है। तो आ, मसाला आपके अनुसार, मैं हल्दी और मिर्ची का पाउडर और ये गरम मसाला तो किचन किंग मसाला थोड़ा सा डाली हूँ। छोले मसाला भी डाल सकते हो। तो सबको डालकर पूरा हाई फ्लेम में ही पूरा सौटे कर रहे हैं। मसाला जलेगा नहीं क्योंकि इसमें टमाटर भी है ना साथ में, इसलिए डरना नहीं कि मसाला जल जाएगा। तो पूरा मीडियम फ्लेम में उसको पूरा हम दो तीन मिनट तक ऐसे भुनेंगे, खूब भुनेंगे। पूरा सूख गया है, अब अच्छे से भुन गया है, टमाटर भी गल चुका है। तब हम क्या करेंगे, जो वेजिटेबल काट कर रखे थे, आधा कप बीन्स डाल दिए हैं। आपको जो जो सब्जी पसंद है ना, आप कलीफ्लावर भी ले सकते हो, आपके अनुसार आप ले लेना। मुझे जो पसंद है मैंने इसमें डाला। आधा कप बीन्स डाली हूँ और ये आधा कप गाजर डाली हूँ और बीट रूट। ये बहुत अच्छा लगता है, ये डालोगे मतलब ये डालना भूलना नहीं है, ये डालना श्योर, बहुत मस्त मस्त मीठा सा लगता है ये, और सेहत के लिए कितना अच्छा है और कितना पौष्टिक है। ये आधा कप बीट रूट, एक बड़ा वाला बीट बीट रूट मैं ली हूँ, ऐसे छील कर धो ली हूँ, अक्खा ऊपर से फिर ऐसे काट ली हूँ। और फिर नया आलू तो बहुत अच्छा लगता है, स्वादिष्ट लगती है, तो एक बड़ा सा नया आलू को बॉईल करके रखी थी सुबह ही, तो उसको काट कर इसमें डाल दी हूँ। आप चाहो तो कच्चा भी ले सकते हो, कोई ये दिक्कत नहीं होता। चार पाँच सीटी तो लग जाएगा तो पूरा सब गल जाएगा, पक जाएगा, मस्त सा लगता है। तो इस तरह सारा मैं पूरा उसको भी पाँच मिनट ऐसे भून ली हूँ, सौटे कर दी हूँ। अब यही ग्लास में, छोटे से ग्लास में डेढ़ कप चावल ले ली हूँ, वो भी जो घर का हम रोज़ खाते हैं, हम मसूर के चावल। आप चाहो तो इसके जगह बासमती चावल भी ले सकते हो। तो दो तीन बार ये चावल को धोकर अच्छे पानी से धो ली हूँ और अभी फाइनल इसमें डाल दी हूँ। अब इसको पूरा ऐसे ही भुनेंगे, चार मिनट तक चावल को इसमें भुनेंगे मसाला वेजिटेबल के साथ, अच्छे तरह से भुनेंगे, भुनाई करेंगे एकदम कस के, ठीक है। तो बहुत उसका स्वाद लगता है, मतलब स्वाद और बढ़ जाता है इस तरह से भून कर करोगे तो। देखिए भूख भी लगती है और खाने को अच्छा भी लगना चाहिए, इस तरह से कुछ बनाना चाहिए झटपट। तो अभी पानी साढ़े तीन कप डाल दी हूँ, साढ़े तीन कप बोल रहे हैं, अगर कप में लेते हो कप में ही मेजरमेंट करना, ग्लास में लेते हैं तो साढ़े तीन ग्लास, जो छोटा सा ग्लास है ना उसी में चावल ली हूँ, उसी कप में, उसी ग्लास में, छोटे से ग्लास में मैंने साढ़े तीन ग्लास पानी डाल दिया है, ठीक है। तो अभी ये पूरा अच्छे से हो गया है, अभी हाई फ्लेम में कर दी हूँ, पूरा एक उबाला जाएगा, तुरंत अभी ढक्कन बंद कर दूँगी, नमक भी देखकर अभी डाल देंगे, ठीक है। आप, आप पूरा ऐसे सब हो जाने के बाद ही नमक डालना, तो पता चलेगा कितना नमक डालना है। अभी कुकर का ढक्कन लगा दी हूँ और चार पाँच सीटी ले लूँगी। देखिए चार पाँच सीटी हो गया, हो जाने के बाद, ठंडा हो जाने के बाद तभी खोलना, ठीक है। प्रेशर जाने के बाद ही खोलेंगे ताकि भाप में ही आधा पक जाए।
तो मेरे कुकर में चार पाँच सीटी होता है तभी पकता है, ठीक है। आपके कुकर में आप अंदाज़ा लगा लेना। देखिए किस तरह सा बिरयानी जैसा पुलाव जैसा बना है ना, इस तरह मस्त लगता है। आप लिज्जत पापड़ के साथ या लोंचा के साथ खा लोगे ना, और कोई सब्जी की ज़रूरत नहीं है। इतने इसमें इतना सारा वेजिटेबल है ना, बहुत स्वादिष्ट लगती है, आप मानिए। आप बना कर बस देखना। हाँ, जल्द कभी भूख लगे तो इस तरह का आप ये राइस की रेसिपी बनाकर खाइए और कमेंट करके बताना आपका कैसे बना, ठीक है। तो देखिए अब मैं सर्व कर रही हूँ, हो गया है। अब सर्व कर रही हूँ लिज्जत पापड़ के साथ और लोंचा के साथ हम खाएंगे, ठीक है। आपको अगर ये रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक कर देना। देखिए लाइक करने में और सब्सक्राइब करने में तो पैसा नहीं लगता है, आप थोड़ा कर देना तो हमें भी अच्छा लगेगा, ठीक है। देखिए मस्त लगता लग रहा है ना, आप इस तरह बनाइए और खाइए। और मैं नई नई रेसिपी लाऊंगी, आपको अच्छी सी कमेंट करके बताइए कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसे लगी, ठीक है। अच्छी लगी है तो श्योर करके सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। सब्सक्राइब करना ना भूलिए, मुझे बहुत ज़रूरत है, ठीक है। और मुझे साहस मिलती है, एक सब्सक्राइबर देखती हूँ ना तो मुझे लगता है कि और मैं आगे बनाऊँ। अच्छा अच्छा, ठीक है। Like and subscribe my channel cook with Mrs Sahu.